दोस्तों, sidhu moosewala की हत्या के दिन थार में मौजूद दोस्तों ने बताया कि अगर सिद्धू मूसेवाले की गन में पूरी गोलियां होती तो शायद आज उनकी जान बच जाती। दोस्तों ने बताया कि घटना वाले दिन वो घर पर ही मौजूद थे, फिर अचानक से बोला कि मौसी का हालचाल लेने जाना है। sidhu moosewala ने पहले जाने के लिए पजेरो निकाली और पजेरो के साथ में सिक्योरिटी भी जाने के लिए तैयार थी, लेकिन पजेरो का किसी ने पंचर कर दिया था। और उसके बाद फिर मूसेवाला ने अपनी थार कार जाने के लिए निकाली, फिर सिक्योरिटी को मना कर दिया क्योंकि थार में जगह कम थी और सिक्योरिटी वालों से कहा कि थोड़ी दूर ही जाना है, दस मिनट में लौट आएंगे। लेकिन किसी को क्या पता था कि आगे क्या होने वाला है। उसके बाद में मूसेवाला की कार के पीछे गाड़ियां पीछा करने लग गईं। तो दोस्तों ने मूसेवाले से कहा भी कि कोई हमारा पीछा कर रहा है, लेकिन सिद्धू ने कहा कि फैन होंगे क्योंकि सिद्धू मूसेवाले के साथ ऐसा पहले भी हो चुका है। तलवंडी मानसा रोड पर लेफ्ट एंड राइट दो रास्ते थे। मूसेवाला ने थार लेफ्ट में मोड़ी तो कोरोला गाड़ी राइट की तरफ मुड़ गई। ये कोरोला कार वालों की सबसे बड़ी चाल थी, अगर वो पीछे जाते तो सिद्धू मूसेवाले को शक हो जाता, इसीलिए उन्होंने राइट हैंड पे मोड़ ली। उसके बाद अचानक कोरोला गाड़ी थार से बराबर में चलने लगी और फिर फायरिंग करना स्टार्ट कर दिया। सबसे पहले उन्होंने थार के चारों टायर पंचर कर दिए। उसके बाद उनके दोस्तों ने बताया कि वो काफी घबरा गए थे, लेकिन मूसेवाला ने कहा कि घबराओ मत, मेरे पास पिस्टल है। लेकिन बैड लक से उनकी पिस्टल में सिर्फ दो ही गोलियां थीं। उसके बाद में मूसेवाला ने जवाब देने के लिए दो फायर किए और फिर कोरोला गाड़ी वाले वहां डर चुके थे। जैसे ही कोरोला गाड़ी वालों को पता चला कि फायरिंग रुक गई है, उसके बाद में उनके साथ में बुलेरो गाड़ी वाले भी आ चुके थे और दोनों गाड़ी वालों ने मिलकर हमला करना स्टार्ट कर दिया और बहुत ही बेरहमी से हत्या कर दी। उन लोगों का मेन एम मूसेवाला ही था और उस टाइम पे उन्होंने तीस से चालीस राउंड फायरिंग की। भगवान मूसेवाले की आत्मा को शांति प्रदान करे।